राहुल अखिलेश की सभा में हंगामा, दोनों मंच छोड़ कर गए, प्रियागराज में समर्थकों ने सुरक्षा घीरा तोड़ा, पुलिस से धक्का मुक्य हुई कई घायल, प्रियागराज में राहुल गांदी और अखिलेश यादव की सयोक्ति रैली में बबाल हो गया, राहुल अखिलेश के मंच पर पहुचते ही समर्थक बेकाबू हो गए, उन्होंने सुरक्षा घीरा तोड़ दिया, मंच की तरह बढ़ने लगे, पुलिस ने रोकने की कोशिश की तो धक्का मुक्य की, पुलिस ने लाठी चलाई तो वहां भगदर जैसे हालाथ हो गए, लोगों से शांत रहने की अप्पिल की, जब दोनों नेताओं की समर्थकों ने नहीं सुनी तो सपा के पूर्भ मंतरी श्री प्रकास राय और पुललन राय ने मंच समभाला, उन्होंने भीड से हाथ जोड़कर अपिल की, कहा हमारे राष्ट्रे नेता और कॉंग्रेस के र मौझूद नेताओं ने अखिलेश को रोपने की कोशिश की, लेकिन वह इतना नारस हो गए कि मंच के पीछे बने हैली बैड की तरफ चले गए, अखिलेश के साथ राहूल भी मंच से उतर गए, दोनों नेता बेना रेली को समभूदित किये ही, मंच छोड़कर हैली आज में कॉंग्रेस प्रतियासी उज्वल रमन सिंग के लिए परचार करने के लिए पहुचे थी, यहां से भाजपा के केसरीना तिरपाठी के बेटे निरश तिरपाठी को उतारा है, सपा के सिक्षक डॉक्टर मान सिंग यादव ने कहा, विसाल जन सलाग को देकर इस विए से आविवस्था हुई है दिये गए नमबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं